सो हेलो एवरीवन ये है साइडस वैलनेस के क्वाटर बन के रिजल्ट तो देखते हैं इस शेयर की जो इंकम जनरेट हुई थी येरली बेसिस में वो 654 मिलियन थी जो अब यहाँ पर डिक्रीस होके 642 मिलियन यहाँ पर हो गई है इस शेयर के एक्सपेंस को देख लेते हैं येरली बेसिस में फर्डिक्रीस 538 मिलियन हो गई है याँ इनिकम के साथ साथ इस पर्डिक्रीस हुले है अब यहाँ पर टोечение सिव इंकम को देख लेते हैं yearly basis में comprehensive income जो है यहाँ पर 80 million थी yearly basis में quarterly basis में भी अब यहाँ पर 80 million रह गई है आगे हम इस share के earning per share को भी देख लेते हैं yearly basis में यहाँ पर 1.25 पैसे था जो बढ़कर अब 1.29 पैसे हो गया है overall तो जो share के result है वो यहाँ पर इतने अच्छे नहीं भी आए है इस वज़े से आज जो share है इसमें थोड़ी बहुत गिरावट तो यहाँ पर देखने को मिली सकती है तो वैसे अगर आप इस share को hold करना चाहे तो 1 week से 2 weeks के time frame में यहाँ पर hold कर सकते हैं maximum target जो है 1,500 रुपे के round रहने वाला है और जैसे ही 1,500 रुपे इस share का price हो जाए तो आप इस share को यहाँ से sale करके भी आप चाहे तो इस share से exit भी ले सकते हैं